हेलो एवरीवन, आज है 14 सितंबर और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Infosys के बारे में। 1475 पे आ चुका है, साढ़े चार प्रतिशत की गिरावट है और भयंकर गिरावट है और पिछले कुछ दिनों से लगातार प्रेशर यहाँ पर बिल्ड हो रहा है। कई सारे रीजंस हैं जिसके बारे में हम चर्चा भी करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Infosys का शेयर अभी 1475 पर है, बड़ी गिरावट आई है और पूरे दिन ये टूटा ही रहा, एक बार भी ऐसा नहीं हुआ कि इसने तेजी दिखाने की कोशिश भी करी हो। एक महीने में अगर आप देखोगे तो एक महीने में ये 1600 रुपए के ऊपर से था, वहां से टूटना शुरू हुआ, 1455 तक गया, बाउंस बैक दोबारा आया, दोबारा एक झटके में आज गिरावट आई है। एक साल में अगर आप देखोगे तो 13 से 14 प्रतिशत की गिरावट देखने को मिली ज़रूर है। एक वक्त था जब ये 1900 रुपये से भी ऊपर ट्रेड कर रहा था, झट टूटना शुरू हुआ, 1400 रुपये से भी नीचे गया, वापस बाउंस बैक भी आया, लेकिन फिर से अब गिरावट देखने को मिल रही है। गिरावट की कई सारी वजह है। पहली जो वजह मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा वो है भैया मून लाइटिंग। ठीक है, देखो सबसे पहले विप्रो ने इसके बारे में मेंशन किया था और अब Infosys भी कह रहा है कि देखो भैया अगर ऐसा करोगे तो ये एक एथिकल प्रैक्टिस नहीं है, आपको कंपनी से टर्मिनेट भी किया जा सकता है। और देखते हैं कि क्या होता है। लेकिन मून लाइटिंग सिंपल है कि भैया कंपनी में काम करो लेकिन साइड बाय साइड अपना खुद का भी कुछ ना कुछ करते रहो, और वो होता है मून लाइटिंग। और दूसरी बात यहाँ पर यह भी है कि उस उतना भी नहीं, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि जो IT employees होते हैं वो कंपनी में काम करते हैं और बाद में कंपनी के ही क्लाइंट्स को अपना क्लाइंट बना लेते हैं। तो ये सारी चीज़ें देखने को मिलती है, कई बार ऐसे एग्जाम्पल्स देखने को मिले भी हैं। लेकिन सबसे बड़ी वो जो वजह है एक और, वो है कि भैया यूएस में दिक्कत हो रही है, डॉलर के जो प्राइसेस है वो बढ़ रहे हैं, लेकिन डॉलर का जो प्राइस है एक्चुअल में होना ये चाहिए कि IT company को फायदा होना चाहिए, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा है, उसका भी रीजन है। यहाँ पर अगर आप देखो तो गोल्डमैन सैक्स ने आई Infosys, टीसीएस और में बेचने की सलाह दी है। यहाँ पर अगर आप नजर करोगे तो गोल्डमैन सैक्स काफी बड़ा फर्म है, downgrade top Indian IT service provider Tata Consultancy Services and Infosys to sell from buying, citing potential slowdown in dollar revenue. इतना ही नहीं, Goldman Sachs however downgrade Wipro to buy from sell, citing attractive valuations and recent pickup in company's order book. यहां पर अगर आप बात करने की, अगर हम जाने की कोशिश करें तो इंडियन IT sector अगर आप देखो तो बेनिफिट हुआ था इनको पेंडेमिक के बाद, जो आउटसोर्सिंग, ऑफशोरिंग और जो डिजिटलाइजेशन का एकदम से उछाल आया था। ठीक है, कोविड में क्या हुआ, ठीक है, लोग डिजिटल पेमेंट को ज़्यादा कंसिडर करने लगे। ठीक है, तो कहीं ना कहीं कंपनी की डिमांड बढ़ी कि भैया डिजिटलाइजेशन हर जगह होना चाहिए, लोग अपनी प्रोडक्ट को उस तरीके से इस्तेमाल भी करने लगे और ऐसे में जो IT company है जिसको इस डिजिटलाइजेशन का सबसे ज़्यादा फायदा हुआ, ठीक है। लेकिन अगर आप देखने की कोशिश करो, ठीक है, given the upcoming micro slow down our micro team expert which is, अगर आप देखने की कोशिश तो मल्टीपल लीडिंग डिमांड इंडिकेटर्स अगर आप देखो तो we believe in Indian IT sector USD revenue growth will start to materially slow down from here. अभी से अगर आप देखो तो थोड़ा बहुत कम होना शुरू हो जाएगा। रीजन देखो, पहली जो सबसे बड़ी वजह थी वो ये थी कि हैवी लोग यहाँ पर अगर आप देखो तो रिजाइन कर रहे थे, काफ़ी लोगों ने यहाँ पर रिजाइन किया था और उसका सिंपल रीजन था, काफ़ी लोग चाहे कुछ भी कहे लेकिन बेहतर अपॉर्चुनिटी की तलाश में लोगों ने रिजाइन किया था, जिसमें से जिस तरीके से स्टार्टअप्स को एक के बाद एक बड़ी फंडिंग मिलना जो शुरू हुई, और स्टार्टअप्स में अगर आप देखो तो जो हाइक भी है ना 15-20% तक की हाइक स्टार्टअप वाले देते हैं, और जहां बड़ी कंपनी में हाइक अगर आप देखो तो 8 से 10% की जनरली देखने को मिलती है। और कहीं ना कहीं ये देखने को मिला भी सही कि स्टार्टअप्स में ज्वाइन करने के लिए काफ़ी लोगों ने रिजाइन भी किया, और ये सबसे बड़ा मेजर कंसर्न रहा था इंडियन आईटी इंडस्ट्रीज़ के लिए, क्योंकि उनको भैया हैवी पैकेजेस देने पड़े लोगों को रोकने के लिए। और अभी भी अगर आप देखो तो जो पहले एट्रीब्यूशन रेट जो हुआ करता था 10 से 12% का, आज वो बढ़ के 20 से 25% तक हो चुका है, और ये और भी ज़्यादा हो सकता है कुछ कुछ कंपनियों में। तो ये देखने को मिला है और ये कहीं ना कहीं अच्छी अच्छा संकेत तो नहीं है आईटी इंडस्ट्रीज़ के लिए, और यही वजह है कि सबसे ज़्यादा प्रेशर बनता नज़र आया है। और इसके बावजूद कि कंपनियों का रेवेन्यू बहुत तेज़ी से बढ़ा, अगर आप रेवेन्यू की बात करोगे, ठीक है, तो 1,21,000 करोड़ का रेवेन्यू था इनका, प्रॉफिट भी डेफिनेटली उनका उस तरीके से बढ़ा था, 22,000 करोड़ पर आया था, लेकिन पिछले कुछ क्वार्टर्स को अगर आप देखोगे तो प्रॉफिट में कटौती नज़र आई है। अगर हम प्रॉफिट की बात करने जाए तो 5,360 करोड़ का इनको मुनाफा हुआ है Infosys को, जो पिछले क्वार्टर में 5,685 करोड़ था, मतलब तकरीबन 6% की गिरावट है, जबकि इनके रेवेन्यू में 7% का ग्रोथ है। मतलब रेवेन्यू बढ़ने के बावजूद भी प्रॉफिट नहीं बढ़े इनके, क्योंकि जो खर्चे हैं वो कहीं ना कहीं ज़्यादा बढ़ चुके हैं इनके। Infosys में अगर आप देखोगे तो लार्ज कैप शेयर है, 6,24,000 करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है, और वॉल्यूम्स पे जाए तो बहुत बड़ी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड हो रहा है, और ये वॉल्यूम 1.5 करोड़ तक का देखने को मिल रहा है। कंपनी में अगर आप देखोगे तो रेवेन्यू अच्छे हैं, प्रॉफिट में बस थोड़ा सा प्रेशर आया ज़रूर है। इतना ही नहीं, अगर आप देखोगे तो एफ आई ने बिकवाली करी, लेकिन दूसरी तरफ म्यूचुअल फंड और इंश्योरेंस कंपनी ने खरीदारी करी है। यहाँ पर 31.72% की होल्डिंग अभी भी एफ आई के पास है, 14.98 म्यूचुअल फंड्स के पास है, 3.48 इंश्योरेंस कंपनी के पास है, 13.11 प्रमोटर्स के पास है, एक भी शेयर प्रमोटर का गिरवी नहीं है। Infosys में अगर आप देखोगे तो भैया आप देखो 22% लोग ही है जो बेचने की बात कर रहे हैं, वरना 77% लोग कह रहे हैं कि बेचो और भाग जाओ यहाँ से। देखो पहली चीज़ तो है कि मेरी बेचने की सलाह नहीं है अभी यहाँ पर, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि तेज़ी आएगी, नहीं आने वाली है तेज़ी, प्रेशर में रहेगा शेयर कुछ वक्त के लिए। और यही वजह है कि अगर आप देखोगे तो कंपनी के ही आप अगस्त महीने का डेटा देखो तो Infosys एम्प्लॉय बेनिफिट ट्रस्ट बिकवाली करी है 43,877 शेयर्स 1531 पर, 30 अगस्त का डेटा है ये। 25 अगस्त को एक और बिकवाली का था ही उनकी तरफ से Infosys एम्प्लॉय बेनिफिट ट्रस्ट 2811 शेयर्स बेचे गए 1540 के आसपास। 25 अगस्त को एक और ट्रांजैक्शन एक हज़ार पाँच सौ पचासी, one lakh forty three thousand से भी ज़्यादा शेयर्स बेचे गए। 19 अगस्त को एक और ट्रांजैक्शन उन्हीं की तरफ से था, 12,975 शेयर बेचे गए 1600 रुपये पर। तो देख सकते हो कि भैया बिकवाली देखने को मिली है company Infosys employ benefit trust की तरफ से। और रेवेन्यू अच्छे है, प्रॉफिट भी अच्छा है। डिविडेंड की अगर हम बात करने जाए तो डिविडेंड भी अच्छा पे करा, 16 रुपये का इन्होंने डिविडेंड इस साल पे किया है। अभी अक्टूबर में शायद दोबारा दूसरी बार भी कंपनी डिविडेंड पे कर सकती है, क्योंकि जनरली हमें यही देखने को मिला है कि मई में और अक्टूबर में कंपनी डिविडेंड पे करती है। इस बार मई में 16 रुपये का किया, अक्टूबर में दोबारा 16 रुपये का पे कर सकती है, क्योंकि पिछले साल भी अगर आप देखो तो दो बार पंद्रह पंद्रह रुपये का डिविडेंड दिया था। बोनस देखोगे तो अच्छा बोनस पे करती है, 2018, 15, 14, 6, 4 कंपनी बोनस दे चुकी है। इस साल नहीं तो अगले साल यहाँ पर भी आपको बोनस की अनाउंसमेंट नजर आ जाएगी। Infosys को लेकर देखो तो खरीदारी करने का सही मौका है, क्योंकि शेयर ओवरबोर्ड जोन में नहीं है, कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है। 29 का पी है, सेक्टर पी भी 28 का है, मतलब उतना सस्ता नहीं है। 77% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो, अच्छा डिविडेंड पे करा है, लॉन्ग टर्म में पैसा बना है, करंट प्राइस भी कम है इसकी इंस्ट्रिक वैल्यू से। और होल्डिंग में भी देखें तो बड़े बड़े फंड हाउसेज बड़ी बड़ी क्वांटिटी लेकर बैठे हैं। रिटेल इन्वेस्टर्स के पास 7.26% की ही होल्डिंग है, अदर पार्टीज के पास 29.03% की होल्डिंग है। देखो मैं मानता हूं कि Infosys में लगातार गिरावट देखने को मिली है और इसका मतलब ये भी नहीं कि यहां से गिरावट रुक जाएगी। हो सकता है कि ये जो गिरावट है वो थोड़ी और, थोड़ी और भी आपको देखने को यहाँ पर मिले, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि कंपनी खराब है। अगर आप यहाँ से एक डेढ़ साल का आउटलुक लेके चले तो मुझे लगता है कि बाउंस बैक बहुत जल्दी आएगा। लेकिन हाँ, अभी कुछ वक्त प्रेशर में रहेगी ये कंपनी, क्योंकि जिस तरीके के हालात बने हुए ग्लोबली भी, वो कहीं ना कहीं इनको परेशान कर रहे हैं और कर सकते हैं आने वाले दिनों में भी। तो अभी के लिए एकदम से जल्दबाजी यहाँ पर मत करना खरीदारी के लिए, लेकिन अगर शेयर टूटता है, नीचे की तरफ जाता है तो बेहतरीन मौके मिलेंगे आपको इंडियन आईटी इंडस्ट्रीज में। क्योंकि देखो डिजिटलाइजेशन में हमने अभी तक बहुत कुछ देखा नहीं, अभी तो भैया और बड़े पैमाने पर आपको डिजिटलाइजेशन देखने को मिलने वाला है और उसमें जो इंडियन आईटी इंडस्ट्रीज है वो काफ़ी बड़ा रोल प्ले कर सकती है।
तो गिरावट में मौके बनेंगे, पैनिक मत करना, बस नीचे के लेवल पर खरीदारी के लिए तैयार रहना। इसके अलावा विप्रो भी बहुत ही शानदार कंपनी है, टीसीएस भी है। और अगर आप चाहते हैं कि मैं विप्रो, टीसीएस या एचसीएल के ऊपर वीडियो लेकर आऊं तो जिस किसी भी के बारे में भी आपको वीडियो चाहिए उसका नाम कमेंट में लिखिए। जिसके बारे में जितनी ज़्यादा कमेंट होगी वो वीडियो उतना जल्दी आएगा। वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Infosys के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख कर बता सकते हैं। Thank you.